Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Crypto market में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल ये है कि नेक्स्ट Bull Run कब आएगा, कब तक हम लोगों ने अपने क्रिप्टोज होल्ड करके रखने। काफी ऐसे लोग हैं जिनका पोर्टफोलियो आज के डेट में नेगेटिव में बैठा हुआ है। वो लोग ये देख रहे हैं कि कब उनका पोर्टफोलियो यहाँ पे पॉजिटिव में जाएगा, जिसके लिए जरूरी है एक bull run in the market. Although 2023 में हमने अच्छा खासा एक पुश देखा in the crypto market, but उसी के साथ साथ people are not satisfied with that push. लोगों को चाहिए यहाँ पे एक Bull Run. आज बात करेंगे कुछ ऐसी चीजों की जिसकी वजह से नेक्स्ट Bull Run जो है हमें देखने को मिल सकता है एंड कब तक वो हमें देखने को मिल सकता है, इसके बारे में भी बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम लोग आज के टाइम में बात करते हैं रिगार्डिंग द Crypto Market, काफी लोग यहाँ पे होल्ड करके चल रहे हैं अपने क्रिप्टोस। काफी लोग ऐसे भी हैं जो मार्केट को देख के परेशान हो चुके हैं कि मार्केट कहीं मूव ही नहीं कर रही है। बट उसी के साथ साथ बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स भी हैं in the crypto market who are adamant कि वो लोग होल्ड करके चलेंगे अपने cryptos till the next bull run comes. अब ये नेक्स्ट Bull Run कब आएगा एंड किन फैक्टर्स के ऊपर ये डिपेंड करता है कि नेक्स्ट Bull Run हमें कब देखने को मिलेगा, इसके बारे में बात करते हैं। चलते हैं एक बार कॉइनजेको ऐप है, मार्केट का हाल देख लेते हैं, देख लेते हैं BTC क्या कर रहा है, बाकी के altcoins क्या कर रहे हैं एंड साथ में Discuss करते हैं regarding the next Bull Run, जहां पे हम लोग काफी अच्छा प्रॉफिट मार्केट से निकाल सकते हैं। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइनजेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up 0.4%, BTC is up 0.3%, ETH is down 0.4%। यहाँ पे अगर हम डेटा चेंज करें फॉर द लास्ट 7 डेज तो आप यहाँ पे चेंजेस देख सकते हो। BTC is up 7.4%, ETH is up 2.8%। यहाँ पे काफी लोग अब ये बोल रहे हैं कि नेक्स्ट Bull Run हमें कब देखने को मिलेगा मार्केट में, कब वो ऑल्ट कॉइन जो उन्होंने शायद परचेज कर रखा है अपने पोर्टफोलियो में, कब वो देखने को मिलेंगे टू गो टू 100x और 20x या 30x, जितना भी आप लोगों की टारगेट्स है। यहाँ पे हर एक का क्वेश्चन यही है कि नेक्स्ट Bull Run आएगा कब। अब यहाँ पे कुछ फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर डिपेंड करता है कि नेक्स्ट Bull Run कब आएगा। ऑल्दो यहाँ पे मार्केट में काफी लोगों ने एक पर्टिकुलर ईयर यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है, बट उसके अलावा भी यहाँ पे काफी सारे फैक्टर्स हैं। पहले बात करते हैं उस चीज की जिसके बारे में हम सबको पता है, उसके बाद बात करेंगे कुछ ऐसे पॉइंट्स की जिसके बारे में शायद कम लोग बात करते हैं, but that is very important to note कि नेक्स्ट Bull Run अगर आता है तो ये सारे फैक्टर्स भी ठीक होने काफी ज्यादा जरूरी है। अब यहाँ पे सबसे पहले फैक्टर की बात करें जिसके बारे में हम सब लोग जानते हैं, is bitcoin halving. Bitcoin halving एक ऐसा प्रोसेस है in the entire crypto market जिसके बाद हमें हमेशा एक Bull Run देखने को मिला है।
हिस्टोरिकल चार्ट यही बताता है कि जो Bull Run आया था पिछली बार या उससे पिछली बार या उससे भी पहले, वो हमेशा हमें देखने को मिला है आफ्टर bitcoin halving. अब bitcoin halving के तुरंत बाद ये मार्केट जो है ऊपर नहीं जाती। जहां पे सप्लाई रिड्यूस होती है वहीं पे डिमांड जो है वो बढ़ती है या उतनी ही रहती है, तो हमें यहाँ पे एक प्राइस जंप देखने को मिलता है। हिस्टोरिकल चार्ट की बात करें तो आप साइड में देख सकते हो, हिस्टोरिकल चार्ट यही कहता हुआ आ रहा है रिगार्डिंग bitcoin halving. एंड आगे की भी काफी लोग उसी को लेकर प्रेडिक्शन करते हैं कि नेक्स्ट Bull Run जो है मार्केट में आ सकता है टिल द ईयर 2025। एंड ये चीज को कोई भी डिनाई नहीं कर सकता। जहां पे हम लोग यस बात करते हैं regarding one of the major event in the crypto market which is bitcoin halving. Bitcoin halving तक काफी लोग यहाँ पे crypto जो है वो एक्यूमुलेट कर रहे हैं, काफी बड़ी वेल्स है जो क्रिप्टोज एक्यूमुलेट कर रहे हैं, काफी लोग हैं, काफी इन्वेस्टर्स हैं आपकी तरह हमारी तरह जो यहाँ पे क्रिप्टोज परचेज करते जा रहे हैं ऑन ए डेली बेसिस या वीकली बेसिस या मंथली बेसिस, जहां पे हम उन क्रिप्टोज का एक नया ऑल टाइम हाई देखते हैं after the next bitcoin halving, जो कि होता आ रहा है प्रीवियसली। अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करती है तो 2025 कैन बी ईयर जहां पे हम लोग अच्छा खासा प्रॉफिट निकालेंगे फ्रॉम दी मार्केट। बट इसी के साथ साथ बहुत सारी और चीजें भी हैं जिसको कहीं ना कहीं हम लोग नजरअंदाज कर देते हैं। सबसे पहले चीज की बात करें तो 2022 का जो डंप आया था मार्केट में, उसमें सबसे major factor was inflation. Inflation के बारे में जहां पे हम लोग बात करते हैं, सीपीआई डेटा सामने आता है, वहीं पे एफओएमसी की मीट होती है। काफी लोग इन चीजों के बारे में बात करना बंद कर चुके हैं बिकॉज वो पक चुके हैं इन सारी चीजों से। But we can not ignore these important factor. जहां पे हम लोग बात करते हैं एफओएमसी के इंटरेस्ट रेट की, जहां पे हम लोग बात करते हैं इन्फ्लेशन की। जब तक इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आएगा, एफओएमसी यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ाते जा रहा है। मंथ ऑन मंथ हम लोग यहाँ पे सीपीआई डेटा देखते हैं, मंथ ऑन मंथ यहाँ पे हम देखते हैं कि एफओएमसी की नेक्स्ट मीट में क्या होगा, because that matters to the crypto market. And इसका असर भी हम लोगों ने देखा इन दी लास्ट ईयर, जहां पे इतना ड्रास्टिक फॉल हुए सारे के सारे क्रिप्टोस, वहां पे yes that is one of the factor जो यहाँ पे बहुत ज्यादा रेलेवेंट है for the crypto market to enter into the next bull market. यहाँ पे देखा यह जाएगा कि इन्फ्लेशन कब तक कंट्रोल में आता है, एफओएमसी की मीटिंग में जब इंटरेस्ट रेट कम होगा, that will be a positive sign for the crypto market. अब इसी के साथ बात करें, the third most important thing about the crypto market is the crypto adoption. Crypto adoption के बारे में काफी बार आप लोगों ने बातें सुनी होंगी, न्यूज पढ़ी होगी, आर्टिकल्स पढ़े होंगे कि कंट्री जो है वो मीटअप कर रही है फॉर crypto अडॉप्शन। क्या चीजें वहां पे होंगी, क्या चीजें वहां पे निकल के आएंगी, रेगुलेशन क्या होगी, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं आज की डेट में एक इन्वेस्टर को कंफ्यूज करके रखा हुआ है कि what will be the next step the government is going to take regarding crypto market. अगर हम इंडिया की भी बात करें तो यहाँ पे भी आज के टाइम में काफी लोग Crypto Market में इसीलिए नहीं आते because they do not trust कि कब क्या पता गवर्नमेंट जो है वो अगेन यहाँ पे बैन लगा दे। चाइना की अगर हम लोग बात करें, हर साल एक न्यूज चाइना से निकल के आती है कि crypto वहां पे बैन हो चुके हैं, and every year we hear the news कि चाइना में काफी लोग यहाँ पे अगेन bitcoin को खरीदने लग गए। एंड ये कंफ्यूजन जो है वो काफी ऐसे इन्वेस्टर्स को रोक रहा है जो Crypto Market में आना चाहते हैं। The fourth most important thing जो यहाँ पे जरूरी है is the education of crypto. Crypto क्या होता है, कैसे आप इन्वेस्ट करते हो, कैसे आपने यहाँ पे परचेजेस करने, altcoins किस किस टाइप के होते हैं, क्या क्या कैटेगरीज होती है, इन सब के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यस, जो भी चीज़ें हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं वो सारी बेसिक्स है of cryptocurrency, but trust you me, काफ़ी ऐसे लोग हैं अभी भी मार्केट में जो काफ़ी अच्छा पैसा डालना तो चाहते हैं in the crypto market, but वो डरते हैं because they do not know कि Crypto Market है क्या। अभी भी अगर हम लोग किसी से ऑल्ट कॉइन के बारे में पूछें who has not invested in the crypto market, it is very hard for them to tell about five altcoin जो मार्केट में अवेलेबल है। यहाँ पे वो लोग बात करते हैं bitcoin की, यहाँ पे वो लोग बात करते हैं इथेरियम की, यहाँ पे वो लोग शायद बात करते हैं एक्सआरपी की एंड शिबा इनु, क्योंकि इनका नाम लोगों ने सुना हुआ है, इनके ऊपर काफी वीडियो जो है वो आती रहती है। सो, ये चार पांच cryptos छोड़ के शायद किसी लोगों को यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स या बाकी के क्रिप्टोज या बाकी के टोकन्स के बारे में मालूम होगा। So it is very important कि लोग यहाँ पे एजुकेट हों, लोगों को पता चले कि क्या चीजें हैं। Not only educating the new people to come into the crypto market, but जो ऑलरेडी Crypto Market में हूं उन्होंने भी यहाँ पे रिसर्च करनी पड़ेगी। I know research and education दो अलग अलग चीजें हैं, बट ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है for people to know about crypto. And यहाँ पे काफी लोग ऐसे भी हैं जो डरते हैं Crypto Market से because they have made losses in the past. अब लॉसेस क्यों बुक कराए? क्योंकि मार्केट बहुत टाइम से साइडवे मूवमेंट कर रही थी, या किसी ने जाके उनको एक गलत इंट्यूशन दी रिगार्डिंग दी Crypto Market कि ये ऐसी मार्केट है जहां पे आप रातों रात काफी पैसा बना सकते हो। Crypto Market जैसा हम सब लोग जानते हैं is all about holding your cryptos till the right moment comes, till the time next bull run comes. वहां तक अगर आप होल्ड करके चलोगे अपने cryptos, there is nothing like it. Crypto market में यस पोटेंशियल है to make you the next millionaire. Crypto market में वो पोटेंशियल है to give you a good earning, but यहाँ पे आपने होल्ड करके चलने पड़ेंगे, रिसर्च करते रहनी पड़ेगी on the cryptos that you have invested. यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि आज आपने पैसा डाल दिया, नेक्स्ट वीक आप यहाँ पे बहुत सारा पैसा निकाल रहे हो। उसी के साथ साथ यहाँ पे बात करें the fifth and the most important point जो चाहिए होगा हमें for the next bull run, कि यहाँ पे स्कैम जो है वो कम हो, यहाँ पे फड जो फैलता है वो कम हो, एंड इसकी लिमिटेशन कुछ भी नहीं है। जहाँ पे हम लोग बात करते हैं लास्ट ईयर की, वहां पे हमने देखा एफटीएक्स का डाउनफॉल, वहां पे हमने देखा लूना का क्रैश। इस साल भी अभी तक हम लोगों ने देखा काफी पी टू पी ट्रांजैक्शन के जो फेलियर्स है वो सामने आ रहे हैं, उसका स्कैम जो है सामने आ रहा है। अब जब तक ये स्कैम एंड ये फड रहेगा मार्केट में, ये चीजें कहीं ना कहीं नए इन्वेस्टर को एक क्वेश्चन में रखेगा, क्या हमने Crypto Market में एंटर करना चाहिए, अगर करें तो कैसे एंटर करें, क्योंकि यहाँ पे तो बहुत सारे स्कैम्स होते हैं। हम लोग अपना पैसा कैसे इन्वेस्ट करें इन दी Crypto Market, कैसे हम यहाँ पे यूएसडीटी परचेज करें। तो काफी ऐसे बेसिक्स क्वेश्चन है जो कहीं ना कहीं लोगों के माइंड में है। जो इन्वेस्टर इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो दूर इसलिए रहते हैं क्योंकि उन्होंने स्कैम के बारे में सुना, उन्होंने फड के बारे में सुना। जो इन्वेस्टेड भी हैं वो भी कहीं ना कहीं फड सुन के अपने crypto सारे सेल ऑफ कर देते हैं मार्केट में। वो सुनते हैं कि किसी crypto का यहाँ पे कोई नेगेटिव न्यूज सामने आ रही है, before even verifying that news वो लोग मार्केट में सेल ऑफ करना स्टार्ट कर देते हैं। रिटेल इन्वेस्टर जहां पे पैसा डालता है Crypto Market में, उसी के साथ साथ एक रिटेल इन्वेस्टर ऐसा है जिसको सबसे ज्यादा डर लगता है फ्रॉम द मार्केट.
अगर यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर होल्ड करके चले अपने क्रिप्टोज एंड वो फंड को वेरीफाई करें, that is the best thing a retail investor can do. जहां पे हम लोग कोशिश करते हैं आपको अपडेटेड रखने की, उसी के साथ साथ आपके खुद का अपडेटेड रहना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड ऐसे काफी न्यूज आर्टिकल्स हैं जो हम लोग आपके साथ शेयर करते हैं ना Telegram Channel. अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं करा है तो वो कर लीजिए, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। नाउ लेट अस टॉक कि नेक्स्ट Bull Run इन सब चीजों को माइंड में रख के कब तक आना चाहिए। वेल, bitcoin halving की जैसे हमने बात करी is one of the most important event जिसका सब लोग वेट कर रहे हैं एंड इसमें कोई भी शक नहीं है। हम लोगों ने चार्ट भी देखा, जो प्रीवियस चार्ट है वो यही कहता है कि जब भी bitcoin halving होती है उसके 6-8 महीने के बाद हमें एक Bull Run देखने को मिलता है and most of the cryptos make their new all time high. उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे जो नेक्स्ट Bull Run है वो आना चाहिए टिल द ईयर 2025। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इन्फ्लेशन की, यहाँ पे हम लोग बात करें इंस्टेबिलिटी की, वो भी कहीं ना कहीं उस टाइम तक खत्म होना चाहिए। इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में आना चाहिए। जैसा सीपीआई डेटा आ रहा है प्रीवियस कुछ मंथ से, वो यही लग रहा है कि yes inflation is coming in control. And यहाँ पे हम लोग एफओएमसी से करेंटली ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, but yes way going forward हम लोग यहाँ पे एफओएमसी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं to lower down their interest rate and वो चीज काफी हेल्पफुल होगी for the next bull run to come in the market. And 2023 के एंड से द लेटर हाफ ऑफ 2023 कहीं ना कहीं हम लोग एक रैली देख सकते हैं मार्केट में, बिकॉज आज के डेट में most of the people know regarding bitcoin halving, they know कि bitcoin halving से क्या असर पड़ता है in the market. And last but not the least, एक ऐसा crypto है जो यहाँ पे पूरा का पूरा सिनेरियो चेंज कर सकता है एंड Bull Run जो है वो बहुत जल्दी आ सकता है, एंड दैट इज XRP। जैसे हम लोग सब जानते हैं रिपल का एक लॉ सूट चल रहा है जो कि कहीं ना कहीं on the verge of ending है। अगर वो लॉ सूट आता है completely in favour of Ripple, XRP का हमें यहाँ पे सर्ज देखने को मिल सकता है। The price of XRP can actually go to the moon. And not only XRP बल्कि बहुत सारे altcoins हैं जो वेट कर रहे हैं उस लॉ सूट के सामने आने का, बिकॉज एसईसी यहाँ पे बोलता है कि बहुत सारे ऐसे क्रिप्टोज हैं in the market which are in proof of stake, जो कि यहाँ पे सिक्योरिटी है। ये सारी चीजें जो है वो आएगी इन फेवर ऑफ crypto. अगर आती है तो बहुत अच्छी बात है। XRP का प्राइस शूट अप होते हुए देख सकता है। नेक्स्ट Bull Run में हमें XRP फ्री फ्लो होते हुए देख सकते हैं एंड वो चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है for the crypto market right now. एक हल्का सा जो ट्रिगर चाहिए for the market to go up वो बहुत नेसेसरी है फ्रॉम द XRP। एंड अभी के टाइम में काफी लोगों की उम्मीद लगी हुई है फ्रॉम द रिपल लॉ सूट जो अभी चल रहा है करेंटली। बट अगर हम ओवरऑल मार्केट की बात करें तो 2023 इतना बुरा साल भी नहीं रहा फॉर द Crypto Market, जहां पे हमने BTC को देखा ऑलमोस्ट डबलिंग अप 15,500 के लेवल से करेंटली ट्रेड कर रहा है $30,000। ये चीज कहीं ना कहीं बताता है कि market is going up, but people are still not satisfied because उनको पता है कि जब Bull Run आता है मार्केट में तो मार्केट कितने फ्लैम्बॉयंटली ऊपर जाती है एंड उस चीज का सब लोग वेट कर रहे हैं। हम लोग भी वेट कर रहे हैं, आई एम श्योर आप लोग भी वेट कर रहे होंगे।
वेट करके देखते हैं क्या होगा in the next bull run, wait करके देखते हैं क्या 2025 में नेक्स्ट Bull Run आएगा, वेट करके देखते हैं कि ये सारी चीजें जो है वो काम करेंगी एक साथ to take the market up to that level जहां पे हम लोग अच्छा खासा प्रॉफिट निकालेंगे। फिलहाल आप लोगों का क्या कहना है इसके बारे में, when will be the next bull run come according to you, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद दैट सेड गाइस, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.